सदन के अंदर एक बार जो कार्रवाई है वो फिर से स्थगित हो गई है। कल 10 बजे फिर से बैठक बुलाई जाएगी। फिलहाल मेरे साथ जो निर्दलीय पार्षद हैं जिन्होंने आम आदमी पार्टी को समर्थन दिया है वो मौजूद है। सीधा इनसे जानेंगे कि आखिर अंदर क्या क्या हुआ। मैम ये बताइए, अंदर जो चीज़ें सामने आई, हंगामा हुआ, शुरू शुरू से बताइए कि किसने हंगामा किया।
देखिए, ऐसा हुआ था जब मेयर के इलेक्शन हुए थे तो इन लोगों ने, BJP वालों ने ये कहा था कि कोई फ़ोन अंदर नहीं जाएगा।
अच्छा।
तो आम पार्टी वालों ने कहा कि कोई पेन भी नहीं जाएगा अंदर। वो बहुत शांतिपूर्ण से इलेक्शन हो गया मेयर का, डिप्टी मेयर का। तो उसमें ऐसा हुआ, जो मेयर का इलेक्शन हुआ था उसमें पूरे जितने हमारे आम पार्टी के कैंडिडेट मतलब लोग थे, पार्टी के लोग थे, एक सौ इक्यावन थे, उसमें पचास लोगों ने मेयर में वोट किया।
तो उसका विरोध आम आदमी भारतीय जनता पार्टी के पार्षदों ने किया।
उसके
आज अभी दोबारा से जो है वो कार्रवाई स्टार्ट हुई, अब जो है वो कार्रवाई दस बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई है। तो क्या चीज़ें सामने आई? ये जो पार्षद अंदर हंगामा कर रहे थे, क्या वो भारतीय जनता पार्टी के पार्षद थे?
बिल्कुल वही थे। उन्होंने हंगामा ऐसा वैसा नहीं किया है, उन्होंने इतना बड़ा हंगामा किया है कि वहाँ नुकसान भी किया है, तोड़ फोड़ भी की है, मारपीट भी की है, बहुत बदतमीज़ी की है उन्होंने।
क्या उनकी मांगे क्या हैं? वो क्या क्या किस किस चीज़ को लेकर के विरोध कर रहे हैं?
बिना फिजूल की मांगे हैं सर। जैसे कि हमारे डिप्टी मेयर का इलेक्शन हुआ था, उसमें हमारे चार लोग कम थे, ठीक है, इस वजह से हमारे लोगों ने, हमारी पार्टी ने ये कहा कि अंदर जाके वहाँ फ़ोटो खींच के लाओ, पता चलेगा कि कौन है ये हम में से जो हमारे साथ गद्दारी कर रहा है। इसलिए
तो फिलहाल कल दस बजे तक के लिए स्थगित हो गई। क्या लगता है कल standing committee का चुनाव हो पाएगा?
हमें नहीं लगता, क्योंकि अभी ये फड़फड़ाएंगे, ये आसानी से इनके हलक में से नहीं निकलेगी, तो इसलिए ये कल भी हंगामा करेंगे।
क्या वजह है हंगामा करने की?
वजह मैंने आपको बताई तो है कि पंद्रह साल इन्होंने भ्रष्टाचार किया है, अब इनके हलक में से निकल रहा है वो सब कुछ। तो देखो, कोई भी चीज़ है जो छीनी जाती है तो तकलीफ़ तो होती है, इन्हें वो तकलीफ़ हो रही है।
तो देखिए फिलहाल 10 बजे तक के लिए जो सदन की कार्रवाई है उसको स्थगित कर दिया गया है। कल फिर से बैठक होगी, जो स्थायी समिति का चुनाव है वो कल से फिर होगा। आज हंगामे के चलते स्थगित कार्रवाई कर दी गई है। कैमरा पर्सन केडी के साथ अजान अंसारी, News India, दिल्ली।